फतेहाबाद क्षेत्र के कृषि उपकरण बनाने वाले निर्माता पुनी इंपलीमेंट ने कृषि क्षेत्र में ऐसा इजाद किया है जिससे न केवल किसानों को आर्थिक लाभ मिलेगा बल्कि समय और लेबर की भी बचत हो सकेगी। दरअसल टोहाना में पिछले लंबे समय से कृषि उपकरण बना रहे पुनी इंपलीमेंट के दीप सिंह ने बताया कि उन्होंने एक नई मशीन बनाई जिससे गेहूं की फसल की रोपाई के साथ साथ अब धान की फसल की रोपाई भी की जा सकेगी। इससे पहले किसानों को दोनों फसलों की बिजाई के लिए दो अलग अलग मशीनें खरीदनी पड़ती थी। दोनों की कीमतें करीब पौने दो लाख के आसपास होती थी। साथ ही उनकी देखरेख पर भी बड़ा खर्च होता था। अब उन्होंने दोनों फसलों की बिजाई के लिए एक ही मशीन बना दी है, जिससे अब किसानों को दो अलग अलग मशीन खरीदने की जरूरत नहीं है। साथ ही इसकी कीमत दोनों मशीनों की कीमत से भी करीब करीब आधी है। इतना ही नहीं, उन्होंने बताया कि अगर किसी किसान के पास पहले से गेहूं बिजाई की मशीन है तो उसमें भी मामूली बदलाव करके और कुछ अन्य मशीनरी जोड़कर उसे भी टू इन वन मशीन में बनाया जा सकता है। दीप सिंह ने बताया कि धान की बिजाई के लिए बड़ी संख्या में लेबर की आवश्यकता होती थी, मगर इस समय जिस बुरे दौर से विश्व गुजर रहा है, लेबर की कमी बनी हुई है। ऐसे में यह मशीन किसान के लिए किसी वरदान से कम साबित नहीं होगी।
पिछले आठ दस साल से हम DSR direct sowing rice machine हम बना रहे हैं, जिसकी कॉस्ट लगभग किसान को 80 से नब्बे हज़ार रुपये कॉस्ट करती है ये मशीन। तो जैसा कि इस बार ये कोविड 19 या कोरोना गए हम, इसकी महामारी के चलते थोड़ा सा इस बार प्रवासी मजदूर जिस तरह से पलायन कर रहे हैं तो लेबर की समस्या आने वाली है किसानों को, उसको देखते हुए हमने डायरेक्ट सोइंग राइस जो हमारी मशीन है डीएसआर, उसका एक नया विकल्प हमने तैयार किया है जो कम कीमत में किसानों की हेल्प कर सकेगा। मैं बता देना चाहता हूँ कि जो किसान पहले से गेहूं बोने की मशीनें प्रयोग में ला रहे हैं गेहूं बोने के लिए, उसी के ऊपर हमने एक अटैचमेंट, एक अलग से एक छोटा सा कल पुर्जा लगा करके हम उसी गेहूं बोने वाली मशीन से धान को सीधा बुआई कर सकते हैं।